Assalamualaikum everyone तो कैसे हैं आपसाब सब उम्मीद करते हैं खैरे से होंगे अपना बहुत सारा ख्यार रख रहे होंगे Welcome back to my channel आज मैं आप लोगों के लेकर आई हो एक बहुत ही मज़ेदार से वीडियो जैसे के आप लोपन नजर आ रहा होगा मेरे पास अबके गुलाब और यहां पे प्लेट में कुछ चीजे पड़ी होई है तो समझ तो आप गए होंगे कि यह कौन सी वीडियो और किस तरह की होने वाली है तो चलिए शुरू करते हैं आपको बताते हैं आजा इसमें सबसे वहले है मैं ऑपने शुरू 거ा सबसें कि दो अक्सेड पर बताओं कि था उड़ाया में और इसमेरी इसमेरे में इसमारा कौन पर उत पर बताओंगatin इसमेरे पहले जांग धिए था स्यूक्ष खंग धर तो दू अचमेरे फंड़या जिसको रहा हं ना रहा हैंत MARC एम हाफ लcor halib holder सब्सक्राइब 2 जियर नहिए है इज कोना दर्मानाव थायर गीतल प्रेल थायर है और षायर भाक् sonst तो अन tut है की पाहती है मिए और जीर इस संवी श्राहिके छोनुग के स्हाइए जिकले है हुसे हैं एक तो बनाने का तरीका यह है कि हमने एक खाली क्टोडी लेनी है जैसा कि यह मेरे पास है उसमें हमने डालना है टू टीस्पूम बेस्टन के मैंने पहले से महिल करके रचे बेटें ठीक है और इसकी साथ हमें चाहिए एक चुटकी अल्दी अपने बहुत थोड़ी सी लेनी है क्योंकि यह बिल्कुल जैना आपके फेस को येलो कर देगे अगर आप इसको जादा यूस करेंगे और दूसा यह कि अगर जादा यूस करें इसको मच्छ से मिक्स करनेंगे ताकि इसमें ये जू ना रहे हैं इनको तोड़के रुखियों को अच्छी करना से मिक्स करनेंगे और फिर हम इसमे आड़ करेंगे अपना लेमन अच्छा ये बेस्तन जो है ना ये हमारी स्कीम से ओयल को अज़ाब करने के लिए बहुत ही अच्छा ना पकोड़ों में तो इसको डालेते हैं और खाते भी बहुत मज़े से हैं लेकिन बहुत कम लोह को पता है कि ये इसकीम की ब्राइट ने और इसकीम से जैना ओल को पंड्रोल करने के लिए बहुत ही बैशिए और जिन परसंसको अट्नी होती है ये ये उईली स्क करें इस मास को थर्टी डेस के लिए वे यूज़ करें तो उसकी अच्नी बिल्कुर फिंदे चोल राएगी जिनकी नॉर्मल अच्नी है जिनका कोई और मसला है और मुदर है या किसी और बज़ा से है तो उनको जाना जारी से बादर डॉक्र को दिखाना पड़ेगा अज़ थिस्द्धी किना है अबी तो नहीं पेस्ट कर्षी नहीं कि एफार मीज़ाओ इस प्रत॥्अ पेस्ट बनाने के लिए हैं इसमें इसमे चांटि हम लेप में ते लिए विए तो ये मुद्धी ए एफार कह January लाह से तो ना मैं शू मेरा हैं यामनि अबच्दी के दीश़ के पर पाइस के लिए हमें इसमयाद करेंगी या जब तक पेस्ट नहीं बन जाता है, एक्छा साफिक्सा पेस्ट थिन आपकी स्कीन पर अप्लिकेशन एज़े ली हो जाए अचा यह वाला मास्क और यह वाली रेमडी जाना अकसर एक्ट्रिस भी यूज करती है मैं देख रही थी सोचल मेडिया पर तो करीना कपूर ने अपनी जाना स्किन केर रोटीन शेयर की वही थी जिसमें यह वाला मास्क भी यूज किया हुआ था बेसंग, हल्दी और हनी एड़ किया था उसने और उसमें थाब, अर्के गुलाब और लेमड़ देखें उन एक्ट्रिस को भी इन देशी टोटों की जोदपाड़ी जाती है अपनी स्किन को ग्लोई बिनाने के लिए अशरल कि आइशाम के दिगा था बेसंगेए न था होगे हम जोड़े था वसका पर अपनी स्किन को रेमड़ा है यह हमारे पस पेस्टार बेसे प्यार हो गया है फिसमें थाएर भाटर पी इसमें पताई है ब्राइट करेगा और स्कीन को आयल कंट्रोल करेगा इसके अलावा भी एंटी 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 इंप्लेमेटर्टी और सारी प्रापरटी जो एक एक परसंस को फील करनी पड़ती है यह जिन से वो गुजरता है उसको यह त्रीट करने के लिए जाने के लिए तो आप लोग भी अच्छा आप इसको आप इसको स्क्रब भी यूज कर सकते हैं कि आप बिल्कुल हलके आतों से इसको मसाज करने आपने स्कीन पर यह आपके स्कीन को जेंटी एक्सपोलिएट भी करेगा इसको लबाते हैं 10-15 मिट के लिए और फिर आपको दिखाते हैं रिसर्ट्स नापनो कि आपके नापनों को पीला कर देगा इसमें मजूद हल्दी जाना वो डिस कलरेशन के लिए यूज होती है इसको मैं रखोगी 10-15 मिट के लिए जित तक यह खुशक नहीं हो जाता है और जित तक यह खुशक होता है तो उसकी बाद आपके सामने इसको वाश्कर के रिजर्ट्स किताते हैं आपके रब कर लिए ताकि यह एक्स्ट्रा टैन और जो भी मेरी डैट स्कीन है वो इसको स्कुब करना बहुत मुश्किल होगा तो बारह से कीला करना पड़ेगा पर स्कुब करना पड़ेगा तो पहले ही थोड़ी मेहनत कर लेते हैं अच्छी से में मांधe सेल्ड़ी में है वाधरेगा व। मढ़े सेल्ड़ स्किन को सेल्ड़ी रख AH ने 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 啊 पर रहे पर सुब चाहिते हैं आफड़ेशना पर कर अच्छी स्क्रद़िय पेरhewट तो तोपी्तिय। तो मैं आप लोगों को ना टिशू से रेमूव करके दिखाती हूं किकना मैट हो गया स्किन और लाइटर भी लग रहा है पहले कि इस पर गया तो यह है हमारे दिखाती है हमारे अजया स्किन के लिए आप को मैंट सक्षन में और दो मैं आप कैसा लेगा अपने इस प्रफ्ट मास्क रख Siya Sun पॉफ जोई नेच्छी ट्रीट हो नागे केमिकली है। तो आपने निस्कीन को कैमिकली ट्रीट करने कि पीजाए नेच्छी एक्सफोलियेट रहता है। यह दोगे आतीयों आप लोगों को दिखाती है। यह देखिया यह देखिया यह एक प्रिपेर करें इसको लगाएं और नैशरली ग्लो करें तो अगर आप लोगो को मेरी एक पसंदाई होगी तो इसको थाम्स अप दीजिए गार मेरे चैनल को सब्सक्राइब करियेगा और मुझे अपनी दोह में याद बखियेगा तब तक द इजिए मुझे इजाज़त अलाः अफेस